हेलो फ्रेंज वेलिकम टू ड्रीम ट्रैप चैनल तो आज मैं आपको बताने वालों को कैसे आप वाइरल स्क्रिप्ट पना सकते हैं विशिंग वाइरल स्क्रिप्ट तो आज मैं आपको बताऊंगा आप इद मुबारक फ्री ब्लोकर स्क्रिप्ट पना सकते हो वह भी वर्टस तो ऐसमें अभि मैंने एड नहीं लगा है तो इसका blues making नीचे मिल जाएगा तो आप इसको डाउनलोड कर सकते है मैं इसका आपको डाउनलोड लिंक भी पिता देता हूं यह रहा आपका डाउनलोड य़ाउनलोड कर सकते हैं तो अभी मैंने यह स krip डाउन्لोड की होई है तो सिधा ले चलते हैं मैं आपको बिलोगर में तो सब से पहले आपने एद मुबारक का ब्लोग बना लेना है और उस पर आपने जाना अपने जाना है आपने कोई भी अच्छे से जा लेणी तो मैंने simple theme select कि हुई है यह वली theme मैंने select की हुई है आप देखicieंगे ध़ले और इसके बाद आपने यह यह एस होगा तो आपने मेशा öप रहने हमशinku रखना और इसमें तो मैं इसको को लेता हूँ ESFile Explorer में तो ESFile Explorer में जाने करद मैं Note Editor में जाओंगा और यहां पर Edit वे button पर click करोंगा और इसके बाद मैं वह स्क्रिप्ट को paste करोंगा आपने वहीं से इसक्रिप्ट को को पी कर लेना है जो मैंने वेबसाइट के डाउनलोड में दी है तो इसमें हम लगाएंगे अभी एड उससे पहले मैं अपने एड जनरेट कर लेता हूं ह्इस जिनरेट करने के लिए मैं ai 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 च AC cofie करने के पता हूं न होजाता हूं 화 हम पर पेस्ट करेंगे अपना एर्स जो हमने जननेट कही है इसमें आपने path कर ले Per तो आपको AdSense code दिखिया है तो आपने सिरफ यहां से लेकर और यहां तक आपने select कर लेना है और जो आपने code copy ads का वो paste कर देना है इसके पाद हम फिर से search करेंगे ads तो मेरे से गलते से A-D-E लिखा गया तो अभी ads ही select करेंगे ads तो यहां पे तो मैंने पहले से लगा दिया अभी यहां पे एक और ads हमें दिखिया center adsense code air तो अभी हम फिर से इसको select करेंगे और यहां तक select करने के बाद हम फिर से अपना जो copy किया पेस्ट वहां यहां पेस्ट कर देंगे फिर से हमें ads search करना है अगर कोई ads का हुआ तो हम ads लगा देंगे तो अभी हम जाएंगे फिर से हमारे blogger में जहां हमने वर्षप की यह script create की है तो हम तो और एक बाद यहां रखना यह यहां पर blue में होगा तो आपने इसको भी off कर लेना है ठीक है sir इसको off करने के बाद आपने सारे script को select कर लेना है select करने के बाद cut कर देना है और इसमें paste कर देना है जो हमने ads लगा के copy की थी तो यहां पर मैंने save theme के button पर click कर दिया है तो आप देख सकते हैं व्यू ब्लोग में जाएंगे अब हम है तो यह मारा ब्लोग आ गया है यहां पर हम कुछ भी नाम देख सकते हैं अपना तो अभी यह देखिए ads आगी आप एक ads यहां पर दो ads और यहां पर एक और तीन ads आचकी आप देख सकते हो तो इसको आप शेयर कर सकते हैं आप अपने friends के सब वर्सेय पर तो यह थी हमारी आज की script अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज यह वीडियो को लाइक करतो और comment करतो और चैनल को subscribe करतो प्लीज यह चैनल को subscribe करना मत भूला थैंक्यू दोस्तों